आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। जाती है, तो प्रकाश तरंग के तरंगागर को दर्शाता है, प्रकाश गतिमान है, है ना, तो हमसे ये चीज कुछ पूछी गई है, कि प्रतेक माध्यमें समानतर पुंच के पुंच में होगा, या फिर प्रतेक माध्यमें अभिसारी पुंच के रूप में होगा, या प्र दूसरा लास्ट वाला हो गया दर बचो सबसे पहले तो एक बात मैं बता दूँ को जो हमारी प्रकाश होता है ना जो प्रकाश है प्रकाश हमेशा कि समांतर किरण कि समांतर किरण पुंज के रूप में ही गती करता है अगर वो समांतर है तो है ना यहां से देखे पास-पास की दूरी के लिए ठीक है तो यहां पर किसी भी माध्यम में चले जाएए आप किसी भी किसी भी माध्यम के लिए है ना माध्यम के लिए तब अब यहां पर आप देहां से देखेएगा कि जब प्रकाश सभी माध्यमों में क्या चलेगा प्रकाश चलेगा क्यूं समांतर क्यूं चलेगा क्यूं कि जो इनके मध्यमें क्या होता है पथांतर होता है है ना पथांतर वो हमेशा केसा होगा बटा पथांतर जो होगा वो हमेशा सभी केसे में चाहे वो देखे ध्यान से इस वाले में इसमें भी समांतर आ रहा है इसमें भी समांतर आ रहा है तो दोनों ही माध्यमों में जो पथांतर होगा वो केसा होगा बच्चो सेम होगा पथांतर जो होगा वो नियत रहेगा नियत रहेगा किन में दोनों माध्यमों माध्यमों है ना जब पथांतर नियत रहेगा तो फिर जो हमारा पहले वाले माध्यमें भी समांतर होगी और दूसरे वाले माध्यमें भी समांतर होगी यानिकि प्रते एक माध्यम में क किरण जो है तो समांतर पुंज के रूप में ही गती करेगी तो जो हमारा अ है वो एकदम सही जवाब कि सब्सक्राइब करें अपने सारे डाउट्स आठ चार्स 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 पर